आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अपनी पिछली वीडियो में हमने एक त्रिकोणमितीय सर्वसमिका पर चर्चा की थी। आज हम इस वीडियो में अन्य दो त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का अध्ययन करेंगे। पिछली वीडियो में हमने समकोण त्रिभुज LMN में पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से बनी समीकरण एक के प्रत्येक पद में ln के वर्ग का भाग दिया था, जिससे हमें एक त्रिकोणमितीय सर्वसमिका प्राप्त हुई थी। क्या होगा यदि हम समीकरण एक में ln के वर्ग के स्थान पर lm के वर्ग का भाग दे तो? चलिए देखते हैं। समीकरण एक के दोनों पक्षों में lm के वर्ग का भाग देने से निम्न समीकरण प्राप्त होती है, जहां हम थीटा के अनुदिश त्रिकोणमितीय अनुपात tan theta बराबर mn बटा lm तथा sec theta बराबर ln बटा lm का प्रयोग करते हैं, जिससे हमें एक जमा tan theta का वर्ग बराबर sec theta का वर्ग मिलता है, जो कि एक त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है, जहां थीटा का मान शून्य डिग्री से बड़ा या बराबर तथा 90 डिग्री से छोटा या बराबर होता है। इसी प्रकार यदि समकोण त्रिभुज से बनी समीकरण एक में mn के वर्ग का भाग दे दें तो हमें त्रिकोणमितीय अनुपातों की सहायता से lm बटे mn बराबर cot theta तथा ln बटे mn बराबर cosec theta मिलता है, जिससे हमें उपर्युक्त समीकरण का मान एक जमा cot theta का वर्ग बराबर cosec theta का वर्ग प्राप्त होता है, जो कि एक त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है, जहां थीटा का मान शून्य डिग्री से बड़ा तथा 90 डिग्री से छोटा या बराबर होता है। इन तीनों सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके हम प्रत्येक त्रिकोणमितीय अनुपात को अन्य त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कर सकते हैं। चलिए इसे एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। क्या आप निम्नलिखित सर्वसमिका को सिद्ध कर सकते हैं? आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इसके बाएं पक्ष पर चर्चा करते हैं, जहां हम इसका लघुत्तम समापवर्तक लेते हैं और हल करते हैं।
जिससे हमें दो बटा एक घटा साइन थीटा का वर्ग प्राप्त होता है। हम जानते हैं साइन थीटा का वर्ग जमा कॉस थीटा का वर्ग एक के बराबर होता है, जिसकी सहायता से यहाँ हम एक घटा साइन थीटा के वर्ग के स्थान पर कॉस थीटा का वर्ग प्रतिस्थापित करते हैं। क्या आप प्राप्त हुए इस मान को सेक थीटा के रूप में बदल सकते हो? शाबाश! हम जानते हैं कि सेक थीटा का मान एक बटा कॉस थीटा के बराबर होता है। इसलिए उपर्युक्त समीकरण में एक बटा कॉस थीटा के वर्ग के स्थान पर सेक थीटा का वर्ग रखते हैं, जो कि दी गई सर्वसमिका के दाएँ पक्ष के बराबर है। इस प्रकार हमने इसे सिद्ध किया। आज हमने इस वीडियो में दो त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का अध्ययन किया। अगली वीडियो में हम इस पर आधारित दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।